आज Maha Shivratri के उपलक्ष्य में सभी को इस Maha Shivratri की बहुत बहुत शुभकामनाएं हैं। आज का ऐसा ये शुभ दिन है जिस दिन
हरे कृष्णा।
भगवान शिव जो हैं वो सभी शिवलिंग में रहते हैं, प्रवेश करते हैं। तो आइए आज भगवान शिव के बारे में, भगवान शिव जो परम वैष्णव हैं उनके बारे में आज कुछ चर्चा करें। शिव शंकर भगवान की जय, गौरी माता की जय, कार्तिकेय स्वामी जी की जय, गणपति जी महाराज की जय, श्री नंदी जी महाराज की जय, श्री अनंत शेष भगवान की जय, श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय। हरि भक्ति विलास में और स्कंद पुराण के नगर खंड में ये वर्णन है। यानी कान्यत्र लिंगानि स्थावराणि चराणि च तेषु संघक्रमते देवस्तस्यां रात्रो यतो हरः। शिवरात्रिस्तथा प्रोक्ता तेन स हरिवल्लभः। अर्थात इस पृथ्वी पर जितने भी शिवलिंग पाए जाते हैं, फागुन मास के कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी की रात्रि महादेव स्वयं उनमें प्रवेश करते हैं। इसी कारण से उस दिन को शिवरात्रि कहा जाता है और इसी कारण यह दिन भगवान हरि के भक्तों को अत्यंत प्रिय है। तो वो आज का ही दिन है फागुन मास के इस कृष्ण पक्ष की चतुर्दशी का। तो भगवान हरि के भक्तों को अत्यंत प्रिय है, ऐसा हरि भक्ति विलास में वर्णन है। क्योंकि शिवजी जो हैं, श्रीमद् भागवतम में भी इसका वर्णन है शिवजी के बारे में कि वैष्णवा नाम यथा शंभु, कि भगवान शिव जो हैं वैष्णवों में सबसे श्रेष्ठ हैं, सबसे महान हैं।
इसलिए जैसे ये श्लोक है श्रीमद् भागवत के बारहवें स्कंद के तेरहवें अध्याय का सोलहवां श्लोक है ये। निमंगा नाम यथा गंगा, देवा नाम अच्युतो यथा, वैष्णवा नाम यथा शंभो, पुराणा नाम इदम तथा। जिस प्रकार गंगा समस्त नदियों में श्रेष्ठ है, भगवान अच्युत श्री कृष्ण सभी देवों में श्रेष्ठ हैं, समस्त पुराणों में भागवत पुराण श्रेष्ठ है, उसी प्रकार शिवजी समस्त वैष्णवों में सर्वश्रेष्ठ हैं। तो इसलिए ऐसे जो परम वैष्णव हैं, उनकी कृपा के बिना हम आध्यात्मिक जीवन में उन, उन्नति नहीं कर सकेंगे। और इसीलिए भगवान कृष्ण जो हैं उनको अत्यंत प्रिय हैं, उनके भक्त, भगवान कृष्ण को अपने भक्त। इसलिए ऐसा भी वर्णन है शास्त्रों में कि जो भगवान शिव नंदी जी पर सवार होते हैं, नंदी जी जो हैं वो स्वयं भगवान कृष्ण ने ही वो स्वरूप को लिया है, नंदी जी का रूप। तो भगवान शिव जो मंगलता के प्रतीक हैं, ऐसा वर्णन है, शिव जी परम भगवान नहीं अपितु परम वैष्णव है। ऐसे भारत में सर्वाधिक पूजनीय मूर्तियों में से शिव जी प्रमुख हैं। महादेव देवताओं में महानतम और नटराज अर्थात नृत्य करने वालों के राजा के नाम से प्रसिद्ध शिवजी की पूजा बनारस जैसे नगरों में परम भगवान के रूप में होती है। निश्चित ही वे परम हैं। शास्त्रों के अनुसार जिस प्रकार श्रीमद् भागवतम सभी पुराणों में श्रेष्ठ है, गंगा समस्त नदियों में और भगवान विष्णु सभी पूजनीय देवों में, उसी प्रकार शिवजी सभी वैष्णवों में सर्वश्रेष्ठ हैं। यद्यपि शिवजी सभी भक्तों में सर्वश्रेष्ठ हैं, सभी देवों में भगवान विष्णु परम हैं, किंतु शिव भक्त शिवजी को परम भगवान मानते हैं। इसका आधार शास्त्रों में पाए कुछ वर्णन, जैसे भागवतम के अंदर चौथे स्कंद के सातवें अध्याय के पचासवें श्लोक में स्वयं भगवान विष्णु कहते हैं कि ब्रह्मा, शिवजी और मैं भौतिक सृष्टि के परम कारण हैं, जो भगवान के तीन गुणा अवतार हैं।
ब्रह्मा, विष्णु, महेश। तो ये इस भौतिक सृष्टि के परम कारण है। भगवान कहते हैं, विष्णु, मैं परमात्मा और उपदृष्टा हूँ, किंतु निर्गुण निराकार रूप में हम तीनों में कोई अंतर नहीं है। अर्थात जिसे कह सकते हैं तत्व रूप में एक होते हुए वास्तव में अलग-अलग उनके लिए स्वरूप उन्होंने लिए हैं। दूसरे शब्दों में ये तीनों व्यक्तित्व एक हैं, क्योंकि इस भौतिक जगत के सर्जन, पालन और संहार के लिए ये भगवान के गुण अवतार हैं। ब्रह्मा जी सर्जन करता रजोगुण के, भगवान विष्णु पालन करता सतोगुण के, और शिव जी संहार करता तमोगुण के अधिष्ठाता देव हैं। महाभारत के अनुशासन पर्व में भगवान विष्णु और शिवजी को अभिन्न बताकर शिव, शार्व, स्थानु, ईशान, रुद्र जैसे नामों को, जो अक्सर शिवजी के नाम हैं, भगवान विष्णु के सहस्र नामों में गिना गया है। शिवजी और परम भगवान के बीच इस प्रकार की पहचान वर्तमान हिंदुओं के इस विचार को वजन प्रदान करती है कि वेदों में वर्णित सभी देवता एक ही हैं। किंतु शास्त्रों का ध्यानपूर्वक अध्ययन स्पष्ट करता है कि जिस प्रकार शिवजी को विष्णु से अभिन्न मानने के कारण है, उसी प्रकार दोनों का भेद स्पष्ट करने वाले कारण भी हैं। भगवत गीता के अनुसार जिसे भगवान में सभी शैव और वैष्णव स्वीकार करते हैं, भगवत गीता को विष्णु अथवा श्री कृष्ण पूर्ण पुरुषोत्तम भगवान है, जिनके समक्ष शिवजी भी प्रणाम करते हैं। यह कोई सांप्रदायिक मत नहीं है। श्री कृष्ण स्वयं को समस्त भौतिक और आध्यात्मिक जगतों का स्रोत बताते हैं भगवत गीता के दसवें अध्याय के आठवें श्लोक में। और अर्जुन पुष्टि करते हैं कि श्री कृष्ण ही परम ईश्वर हैं। भले ये तीन गुणा अवतार हैं, ब्रह्मा, विष्णु, महेश, लेकिन ब्रह्मा जी और शिव जी जो हैं भगवान विष्णु के समान इक्वल वैसा नहीं है जो यहाँ पर तत्व से फिर वर्णन किया जा रहा है। पुराणों में वर्णित अनगिनत घटनाएँ स्पष्ट रूप से शिव जी को श्री विष्णु का भक्त दर्शाती हैं। उदाहरणार्थ, एक असुर वृकासुर ने भयंकर तप करके शिवजी से यह वरदान प्राप्त किया कि वे जिस किसी के सिर पर अपना हाथ रखे वह मर जाए। शिवजी ने वरदान दे दिया, किंतु बाद में उन्हें पछताना पड़ा, क्योंकि वृकासुर उन्हें ही मारने के लिए भागा। स्वयं की रक्षा के लिए संपूर्ण ब्रह्मांड में भागते भागते अंततः शिवजी भगवान विष्णु के पास पहुँचे। भयभीत शिवजी के शब्द सुनकर श्री विष्णु ने एक योजना बनाई। वे वृकासुर के समक्ष प्रकट हुए और कहा कि शिवजी पर विश्वास नहीं करना चाहिए। शिवजी को मजाक और झूठ बोलना अच्छा लगता है। भगवान विष्णु ने कहा, मुझे विश्वास है कि उन्होंने तुमसे झूठ बोला है, तुम्हारा मजाक उड़ाने के लिए। तुम अपने सिर पर हाथ लगाओ, फिर तुम स्वयं जान जाओगे कि कुछ नहीं होता। तो भगवान इस तरीके से उसको भ्रमित करना चाह रहे हैं असुर को, और वो भगवान की बातों में आ गया और निस्संदेह वृकासुर ने क्या किया, अपना सिर छुआ और मर गया, उसी समय भस्म हो गया। इसलिए एक उसको भस्मासुर भी नाम से भी वो करा जाता है, जाना जाता है। किंतु वर्तमान संदर्भ में देखा जाए तो इस कथा से शिवजी पर भगवान विष्णु की श्रेष्ठता सिद्ध होती है, जिन्हें रक्षा के लिए भगवान का आश्रय लेना पड़ा। इसके विपक्ष में तर्क देते हुए शैव रामेश्वरम पर श्री राम द्वारा शिवजी की पूजा का उदाहरण देते हैं। यद्यपि वाल्मीकि रामायण में इसका उल्लेख नहीं है, फिर भी इसे स्वीकार कर भी लिया जाए तो इसका उत्तर इसी वर्णन है कि बड़ा कौन है इसमें। यद्यपि रामायण में शिवजी की महिमाओं को गाती अनेक कथाएँ हैं, रामायण स्पष्ट करती है कि श्री राम जो भगवान विष्णु के अवतार हैं वही परम भगवान हैं। लेकिन भगवान रामेश्वर में जो शिवजी की उपासना ये कर रहे हैं, उसके पीछे एक ये भी है विशेष बात समझने वाली कि वास्तव में भगवान नर लीला कर रहे हैं। तो समाज में किस तरह का मर्यादित जीवन या किस तरह का वो शिक्षा दे रहे हैं मनुष्यों के लिए, जिनके मनों में भौतिक कामनाएँ हैं कुछ, तो वो कामनाओं की पूर्ति के लिए देवी देवताओं की शरण में जैसे जाते हैं। श्रीमद् भागवत के तीसरे स्कंद में नौवें अध्याय के सोलहवें श्लोक के तात्पर्य में श्रील प्रभुपाद वर्णन करते हैं कि प्रकृति के तीनों गुणों के तीन प्रमुख नियंत्रकों में भगवान विष्णु सर्वशक्तिशाली हैं। यद्यपि सृष्टि के पालन हेतु वे इस जगत में, किंतु फिर भी वे भौतिक नियमों द्वारा नियंत्रित नहीं हैं।
अन्य दो ब्रह्मा जी और शिव जी यद्यपि वे भगवान विष्णु के ही समान शक्तिशाली हैं, भगवान की भौतिक शक्ति के नियंत्रण में हैं। शिवजी ब्रह्मा जी से श्रेष्ठ हैं, जो हम जैसे ही किंतु विशेष शक्तियाँ प्राप्त एक जीव ही हैं। किंतु साथ ही साथ शिव जी विष्णु के स्तर पर भी नहीं है। इसलिए कहा जाता है कि शिव जी का अपना ही वर्ग है शिव तत्व। ब्रह्मा जी से जो जीव तत्व है ब्रह्मा जी भी, तो शिव जी ने भगवान की भक्ति के द्वारा ऐसा पद प्राप्त किया जो विष्णु तत्व भी नहीं लेकिन जीव तत्व से भी ऊपर बीच में है। शिव तत्व इसलिए यहाँ पर वर्णन है। साधारण जीवात्मा शास्त्रीय निर्देशों का पालन करके ब्रह्मा तक बन, बन सकता है, किंतु वह कभी भी शिव अथवा विष्णु नहीं बन सकता। जैसे प्रभुपाद जी ने श्रीमद् भागवत में भी वर्णन किया है तात्पर्य में एक जगह कि जैसे भगवान कृष्ण में सौ प्रतिशत अगर गुण हैं तो भगवान नारायण में छियानवे प्रतिशत हैं और शिव जी में बानवे प्रतिशत हैं, ब्रह्मा जी में अट्ठासी प्रतिशत हैं और संसार में जो जीवात्माएँ हैं उनमें लगभग अड़तालीस से बावन प्रतिशत है। तो अगर हम बड़ी लगन से भक्ति करें भी तो मैक्सिमम हम अट्ठासी प्रतिशत आके ब्रह्मा तक पहुँच सकते हैं पद तक, लेकिन उससे आगे नहीं, शिव जी शिव तत्व तक नहीं पहुँच सकते। ब्रह्म पद प्राप्त कर सकता है कोई ब्रह्मा जी का, लेकिन शिव जी का पद नहीं प्राप्त कर सकता। यही वर्णन परमाणु के साथ यहाँ पर है कि साधारण जीवात्मा शास्त्रीय निर्देशों का पालन अगर करे शास्त्र के अनुसार तो ब्रह्मा तक तो बन सकता है, किंतु वह कभी भी शिव अथवा विष्णु नहीं बन सकता। शिवजी की स्थिति को स्पष्ट करते हुए श्री ब्रह्म संहिता में पाँचवें अध्याय के पैंतालीसवें श्लोक में एक उदाहरण है, जब विकार द्वारा दूध को दही बनाया जाता है तो वह दही दूध है भी और दूध नहीं भी है। मैं आदि भगवान गोविंद का भजन करता हूँ, जिन्होंने संहार करने के लिए स्वयं को भगवान शिव के रूप में परिवर्तित किया है। भगवान गोविंद, भगवान कृष्ण।
यद्यपि दूध और दही मूल रूप से अभिन्न है, दही दूध का ही एक उत्पाद है। स्वरूप आप दूध से घी, पनीर, आइसक्रीम या दही बना सकते हो, किंतु आप दही से दूध नहीं बना सकते। स्पष्ट है कि शिव जी का भगवान विष्णु से गहरा संबंध है और एक दृष्टि से वे उन पर निर्भर हैं, शिव जी भगवान विष्णु पर। श्रीमद् भागवत के तीसरे स्कंद के 28वें अध्याय के 22वें श्लोक में वर्णन है कि पूज्य शिव जी गंगा जल को अपने सिर पर धारण करके और भी पूज्य हो जाते हैं, क्योंकि उस जल ने भगवान के चरण कमलों का प्रक्षालन किया है, गंगा जी के जल ने। और शिव जी जो हैं उन्हें अपने मस्तक पर, शीश पर धारण करते हैं। श्री सनातन गोस्वामी द्वारा हरि भक्ति विलास में कहा गया है कि जो भी भगवान शिव एवं ब्रह्मा जी सहित देवताओं को परम भगवान विष्णु के समान मानता है, वह पाषंडी अथवा नास्तिक है। हमें कभी भी भगवान विष्णु और देवताओं को समान स्तर पर नहीं मानना चाहिए। ये श्री सनातन गोस्वामी जी वर्णन कर रहे हैं हरि भक्ति विलास में। इस सनातन गोस्वामी जी जब ब्रिज में रहते थे तो नियम से अपना भजन के अलावा प्रतिदिन शिव जी को भी नमन करते थे, उनको भी। किस भाव से? कि भगवान के परम भक्त हैं, भगवान कृष्ण के, भगवान विष्णु के। तो दर्शन की दृष्टि से शिवजी भगवान भी हैं, किंतु उनसे भिन्न भी हैं। शिवजी के तमोगुण और जड़ पदार्थ के साथ गहरे संबंध के कारण इस संसार के जीव उनकी पूजा से अथवा परम भगवान के रूप में वह आध्यात्मिक पुनर्जागृति प्राप्त नहीं करते, जितनी भगवान विष्णु की पूजा से। विभिन्न स्थानों में विभिन्न रूपों में शिवजी की पूजा होती है, किंतु उनके मूल रूप की पूजा का वर्णन प्रामाणिक रुद्र संप्रदाय में, जिसे विष्णु स्वामी संप्रदाय के नाम से भी जाना जाता है, प्राप्त होता है, जो शिवजी की पूजा भगवान विष्णु के परम भक्त के रूप में करते हैं।
जबकि प्रमाणिक संप्रदाय जो रुद्र संप्रदाय है या जिसे विष्णु स्वामी संप्रदाय भी कहते हैं, उसमें भी शिव जी की पूजा की जाती है, लेकिन किस भाव से? भगवान विष्णु के परम भक्त के रूप में। इसके अनुयायी कहते हैं कि परम मुक्ति भगवान विष्णु की भक्ति से आती है और वे कहते हैं कि शिव जी उन्हें एक आदर्श भक्त का उदाहरण दिखाते हैं आचरण करके शिव जी कि एक आदर्श भक्त को कैसा होना चाहिए, कैसी भक्ति करनी चाहिए भगवान कृष्ण भगवान विष्णु की। ऐसा रुद्र संप्रदाय के वैष्णव मानते हैं। यद यहाँ तक कि शिवजी स्वयं पुष्टि करते हैं कि परम गति केवल श्री विष्णु की कृपा से ही प्राप्त हो सकती है। वे कहते हैं मुक्ति प्रदाता सर्वेषाम विष्णुरैव न संशयः। इसमें कोई संशय नहीं कि केवल भगवान विष्णु ही सभी को मुक्ति प्रदान करते हैं। तो रामायण इसमें भी ऐसा वर्णन है कि जैसे काशी में अगर कोई शरीर त्यागता है तो उसे मुक्ति मिलती है, ऐसा माना जाता है। कैसे मुक्ति मिलती है? ऐसा वर्णन है, ऐसा भी हमने सुना है कि उसका एक कान जो है बड़ा हो जाता है कुछ टाइम। शिव क्या कारण से कि शिवजी जो है भोलेनाथ जो काशी में शरीर त्यागता है उसके कान में राम नाम का मंत्र देते हैं, उसको मंत्र सुनाते हैं, जिससे उसकी मुक्ति होती है। तो वास्तव में मुक्ति प्रदाता भगवान कृष्ण भगवान राम ही हैं। इसलिए शिवजी का जो नाम भजन है, आंखें बंद कर शिवजी किसका ध्यान करते हैं और माला पर किसके नामों का जप करते हैं जो शिवजी हर समय। तो ऐसा वर्णन है कि शिवजी ना केवल श्री कृष्ण के नाम को सुन, सुनने से आसक्त हैं, अपितु वे उनके कीर्तन से भी अत्यधिक आसक्त हैं, भगवान कृष्ण के नामों का कीर्तन से। अनेक वैदिक ग्रंथ इस तथ्य की पुष्टि करते हैं, जैसे ब्रह्म वैवर्त पुराण में वर्णन है, श्री कृष्ण और शिवजी के मध्य हुए एक वार्तालाप का वर्णन आता है। एक समय श्री कृष्ण ने योगी राज शिवजी को बुलाया और उनसे कहा, तुम शेर की सवारी करने वाली देवी को पत्नी के रूप में स्वीकार करो। यह सुनकर शिवजी मुस्कुराए और नम्रता पूर्वक उत्तर दिया, मैं प्रकृति की देवी को स्वीकार करने में अक्षम हूं।
अर्थात मुझमें क्षमता नहीं है प्रकृति की जो देवी है उनको स्वीकार करना, क्योंकि वह मेरे मन को आपकी भक्ति से दूर कर आपकी सेवा के मार्ग में बाधा बन जाएगी। ऐसा शिव जी ने कहा भगवान कृष्ण को कि आपकी भक्-, मेरे मन को आपकी भक्ति से दूर कर आपकी सेवा के मार्ग में बाधा बन जाएगी। वह वास्तविक ज्ञान को आच्छादित कर सकती है, क्योंकि माया शक्ति का यही कार्य है ना, प्रकृति या भौतिक शक्ति या माया शक्ति का, कि हमारे वास्तविक ज्ञान को कि मैं शरीर नहीं जीवात्मा हूं और परमात्मा श्री कृष्ण का अंश हूं, इस ज्ञान को आच्छादित कर देती है। इस भौतिक जगत के ऐसे उसमें उलझाती है जीव को कि वो वास्तविक ज्ञान ही भूल जाता है बिल्कुल। तरह तरह के चौरासी लाख योनियों में डालकर जीवों को उसके इच्छाओं और कर्म फलों के अनुसार। वह रजोगुण और व्यक्ति की कामनाओं को बढ़ा सकती है। तो जैसे ही हम भौतिक प्रकृति के संपर्क में आते हैं तो रजोगुण, ये भौतिक संसार में रजोगुण प्रधान है, उसी समय मन में भौतिक कामनाएं, इच्छाएं बढ़ने लगती हैं, तरह तरह की इच्छाएं मन में हर समय आएंगी। वह व्यक्ति की तपस्या को नष्ट कर सकती है। वह मोह माया की भंडार है। वह भौतिक बंधन का प्रबल आधार है। इस भौतिक जगत का जो बंधन है उसका प्रबल आधार है ये माया शक्ति, दुर्गा माता या भौतिक शक्ति या प्रकृति की देवी जो है। और उससे आसक्ति पाप मार्ग की ओर लेकर जाती है एवं सुविचारों को नष्ट कर व्यक्ति के मन को सन्मार्ग से भटकाती है। शिव जी कहते हैं, हे भगवान, मुझे पत्नी की इच्छा नहीं है, कृपया मुझे मेरा इच्छित वर प्रदान करें। क्या इच्छित वर है? देखिए शिव जी क्या मांग रहे हैं भगवान कृष्ण से, इच्छित वर प्रदान करें, आपकी भक्ति करने की मेरी इच्छा निरंतर बढ़ रही है कि केवल मुझे आपकी भक्ति, केवल कृष्ण प्रेम मुझे प्राप्त करने के वही इच्छा बस प्रबल है मेरे हृदय में। आपके नामों के कीर्तन एवं आपके चरण कमलों की सेवा से मैं कभी भी तृप्त नहीं होता। त्व नाम पंचवक्त्रेण गुणम च मंगलालयम स्वप्ने जागरणे शश्वद गायन गायन भ्रमामयम।
अर्थात हे भगवान, चाहे मैं स्वप्न अवस्था में हूं या जागृत में, मैं अपने पांचों मुखों से निरंतर आपके मंगलकारी नामों और गुणों का कीर्तन करता रहूं। ये शिव जी जो हैं, भगवान शिव, वो भगवान कृष्ण से परम ईश्वर जो हैं, उन भगवान कृष्ण के चरणों में प्रार्थना कर रहे हैं ये कि जो पंचमुखी शिव जी के जो कहे जाते हैं, जो पांच मुख, तो वो पांचों मुखों से मैं क्या करूं, निरंतर हर समय आपके मंगलकारी नामों का, भगवान कृष्ण के मंगलकारी नामों और गुणों का कीर्तन करता रहूं। आकल्प कोटि कोटिम च त्वद रूप ध्यान तत्परम भोगेच्छा विषये नैव योगे तपसी मनमनः। अर्थात भौतिक भोग, योग और तपस्या मेरे मन को आकर्षित नहीं करते। ना भौतिक भोग, ना ही योग शिव जी और ना ही तपस्या मेरे मन को आकर्षित नहीं करते, क्योंकि मैं करोड़ों करोड़ों कल्पों तक केवल आपके मधुर रूप पर उत्कंठा से ध्यान करना चाहता हूं। ऐसा सौंदर्य है भगवान श्री कृष्ण का कि शिव जी भी उस पर मोहित हैं। करोड़ों कल्पों तक कहते हैं मैं यही करना चाहता हूं, बस केवल आपके मधुर रूप पर उत्कंठा, बड़े तीव्र उत्कंठा के साथ इच्छा से ध्यान करना चाहता हूं। त्व सेवनै पूजनै च वंदनै नाम कीर्तने सदोल्लिस सदोल्लसित मेषाम च विरतौ विरतिम लभेत। अर्थात आपकी सेवा करने, पूजा करने, आपकी प्रार्थना करने और आपके नामों का कीर्तन करने से मुझे अबाध सुख प्राप्त होता है। किंतु जब ये कार्य रुक जाते हैं, मेरा सुख भी समाप्त हो जाता है। ये भगवान शिव कह रहे हैं। स्मरणम कीर्तनम नाम गुणयो श्रवणम जपः त्वच्चारु रूप ध्यानम त्वत्पादम एव अभिवंदनम समर्पणम च आत्मनश्च नित्यम नैवेद्य भोजनम वरम वरीश देहिदम नवधा भक्ति लक्षणम। अर्थात हे भगवान, भगवान शिव कहते हैं, परम भगवान श्री कृष्ण को कि हे भगवान, हे वर प्रदान करने वाले, कृपया मुझे भक्ति की नौ विधियाँ प्रदान किए करें, नवधा भक्ति के लिए प्रार्थना करें, जिससे मैं निरंतर आपकी लीलाओं का स्मरण कर सकूँ, आपकी महिमाओं और गुणों का श्रवण और कीर्तन कर सकूँ, आपके सुंदर रूप पर ध्यान कर सकूँ, आपके चरण कमलों पर प्रणाम कर सकूँ, आपके प्रति पूरी तरह समर्पित हो सकूँ और आपके महाप्रसाद का आस्वादन कर सकूँ। ये शिवजी इच्छा कर रहे हैं, भगवान कृष्ण से प्रार्थना कर रहे हैं। पार्वती द्वारा जप की प्रतिज्ञा पद्म पुराण में के छठे स्कंद के दो सौ चौवनवें अध्याय में भगवान वेदव्यास वर्णन करते हैं कि किस प्रकार एक बार माता पार्वती ने महान ऋषि वामदेव से निवेदन किया कि वे उन्हें भगवान विष्णु की सेवा करने के लिए दीक्षा दें। कैसे महान ये ऋषि होंगे, विचार कीजिए कि माता पार्वती उनसे दीक्षा के लिए प्रार्थना कर रही हैं और दीक्षा क्यों चाहती हैं कि जिससे वो भगवान विष्णु की सेवा कर सके। देवी द्वारा निवेदन करने पर वामदेव ने उन्हें विष्णु सहस्र नाम स्रोत्र प्रदान किया। ये जो भगवान विष्णु के एक हज़ार नाम है, ये स्रोत्र प्रदान किया वामदेव ऋषि जी ने। देवी माता जो है, पार्वती माता, उनके प्रार्थना पर। तब पार्वती प्रतिदिन प्रातः विष्णु सहस्र नाम का जप करने लगी। कुछ दिनों पश्चात पार्वती ने वामदेव को प्रणाम किया और अपने धाम लौट आई। वहाँ कैलाश पर्वत की एक सुंदर चोटी पर शिवजी द्वादशी के दिन भगवान विष्णु की पूजा समाप्त कर बैठे थे। अपनी पत्नी को लौटी आई देख उन्होंने उनसे कहा, हे तीनों लोकों में पूजनीय, आओ और मेरे साथ भोजन करो। पार्वती ने उत्तर दिया, हे स्वामी, आप आरंभ करें। मैं भगवान विष्णु के सहस्र नामों का जप करने के उपरांत ही भोजन स्वीकार करूँगी। तो दीक्षा ले ली है ना माता ने तो इसलिए अब कहते हैं कि मैं अपना नियम पहले कर लूँ, फिर उसके बाद करूँगी भोजन। मुस्कुराते हुए शिवजी ने कहा, हे पार्वती, तुम अत्यंत सौभाग्यशालिनी हो, तुम भगवान विष्णु की भक्त हो। हे देवी, सौभाग्य के बिना भगवान विष्णु की भक्ति प्राप्त होना अत्यंत कठिन है। विचार कीजिए कि जब तक कोई विशेष सौभाग्य ना होना, अगर किसी का, तो तब तक भगवान कृष्ण की, भगवान विष्णु की भक्ति में कोई लग नहीं सकता।
राम रामेति रामेति रमे रामे मनोरमे सहस्र नाम तुल्यम राम नाम वरानने। अर्थात हे राम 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 का उच्चारण कर रहा हूँ। भगवान यहाँ पे वर्णन है कि मैं ये बात तीन बार ये राम नाम का जो है ये उच्चारण कर रहा हूँ, मैं राम के नाम में आनंद ले रहा हूँ जो मेरे मन को आकर्षित करता है। शिव जी भगवान कह रहे हैं ये बात को, हे सुंदर मुख वाली देवी, राम का नाम भगवान विष्णु के एक हजार नामों के समान है। अर्थात यहाँ पर ये वर्णन है प्रमाण इस बात का कि एक हजार बार भगवान विष्णु का नाम लेना अर्थात विष्णु सहस्त्र नाम का पाठ करना और एक बार राम नाम कहना एक बराबर है, और तीन बार राम नाम कहना और एक बार कृष्ण नाम का उच्चारण करना एक बराबर है। तो ये प्रमाण श्लोक के साथ इसलिए दिया गया है यहाँ पर। र कारादिनी नामानि शृण्वतौ मम पार्वती मनः प्रसन्नताम याति राम नामाभिशंकया। रामेत्युक्त्वा महादेवी भुक्स्व सार्थम सार्धम मया धुना। अर्थात हे पार्वती, जब भी मैं र से आरंभ होने वाला कोई भी नाम सुनता हूं, यह सोचकर कि शायद यह भगवान राम का नाम हो सकता है, मेरा मन प्रसन्न हो उठता है। हे देवी, राम के नाम का जप करो और मेरे साथ भोजन करो। पार्वती ने भगवान राम के पवित्र नाम का उच्चारण किया और शंकर जी के साथ भोजन करने लगी। तो ये एक और प्रमाण इस तरह का दिया है कि वामदेव ऋषि जी से दीक्षा लेकर मंत्र तो लाई, विष्णु सहस्त्र नाम एक हजार बार भगवान विष्णु के नाम का उच्चारण करना, लेकिन भगवान शिव ने फिर उन्हें आगे मार्गदर्शन देते हुए कहा कि एक हजार बार भगवान विष्णु का नाम लेना और एक बार राम ले, नाम लेना एक बराबर है। तो इसलिए तुम राम नाम एक बार पुकारोगे और फिर तुम मेरे साथ बैठ कर भोजन कर सकती हो। तो ये स्वयं भगवान शिव इस बात को प्रमाणित कर रहे हैं। ऐसे ही प्रसंग कुछ और भी ब्रिज का भी वर्णन है। ब्रिज में भगवान शिव जो हैं उनके लिए वो धाम के ब्रिज मंडल चौरासी कोस के उसके रक्षक के रूप में है महादेव जी, धाम रक्षक के रूप में।
भगवान श्री कृष्ण को शिवजी की निष्ठा पर इतना विश्वास है कि शिवजी की जैसी निष्ठा भक्ति है भगवान कृष्ण के प्रति, तो भगवान कृष्ण को इतना विश्वास है कि वे उन्हें अपने निज धाम की रक्षा का कार्यभार सौंपते हैं। जैसे होता ना कि कोई सबसे विश्वसनीय जो लगे हम उसी को ही कोई सिक्योरिटी का कार्य सौंपते हैं, तो भगवान कृष्ण को सबसे अधिक विश्वास है इस पर, शिव जी पर, उनकी निष्ठा पर। इसलिए अपना जो परम धाम है, निज धाम ब्रज वृंदावन ब्रजमंडल, उसकी रक्षा का जो कार्यभार है वो शिव जी को सौंपा हुआ है। श्री कृष्ण का धाम उन्हीं के समान परम पवित्र है। जैसे ईशो, उसमें भी वर्णन है ना ईशोपनिषद में कि ओम पूर्णमदः पूर्णमिदम पूर्णात् पूर्णमुदच्यते पूर्णस्य पूर्णमादाय पूर्णमेवावशिष्यते। अर्थात ओम जो है, भगवान ने गीता में भी कहा ये मेरा ही शब्द ब्रह्म रूप मेरे लिए ही है संबोधन। ओम शब्द से मेरे ही उच्चारण ये किया गया है मेरे को। तो भगवान और भगवान से जो कुछ भी निकल रहा है उनसे संबंधित वो सब पूर्ण है भगवान के ही समान। तो इसलिए यह वर्णन है कि श्री कृष्ण का जो धाम है वो भी उन्हीं के समान है, परम पवित्र, जहां भौतिक इच्छाओं से युक्त जीवों का प्रवेश वर्जित है। जो भगवान के धाम में चाहता है वास करना, उनको सारी भौतिक इच्छाओं का त्याग कर देना चाहिए। अगर जब तक मन में भौतिक इच्छाएं हैं तब तक उनका वास्तव में जो ब्रिज है उसमें प्रवेश नहीं मिल सकेगा, ना ब्रिज भूमि ना ब्रिज लीला में है। इसलिए प्रभुपाद जी कहा करते हैं ये सब धाम में जो ये कुत्ते हैं, सुअर हैं, बंदर हैं, ये सब वही हैं जिन्होंने धाम के अंदर या तो भौतिक इच्छाएं करके के सोचा कि हम धाम में किस तरह रह लें, लेकिन उन्हें या फिर अपराध करके इस तरह के शरीर उन्हें मिले। ऐसे जीवों को धाम में प्रवेश से रोकने की सेवा भगवान श्री कृष्ण ने अपने विश्वसनीय सेवक शिव जी को प्रदान की है। कि जो भौतिक इच्छाओं से भरा है उसको ऐसा कुछ करते हैं शिव जी, पहले ही वो या तो प्रवेश ही नहीं कर पाता, अगर किसी तरह से प्रवेश करे तो उल्टे पैर भाग जाता है, वो टिक नहीं सकता वहां पे, रह नहीं सकेगा जब तक मन में काम और कामनाएं हैं। ब्रिज में अनेक स्थानों पर स्थित शिवलिंगों के रूप में शिव जी ब्रिज क्षेत्र की दू, की दूषित जीवों से रक्षा करते हैं। पूरे ब्रिज क्षेत्र की जो दूषित हैं जीव, जिनके मन में काम और कामनाएं हैं, भौतिक इच्छाएं हैं, उनको दूषित जीव गिना गया है।
क्योंकि वास्तव में मनुष्य जीवन ये भौतिक भोगों को भोगने के लिए नहीं मिला है, ये तो एकमात्र केवल भगवत प्रेम, कृष्ण प्रेम प्राप्त करने के लिए मिला है। तो ऐसे दूषित जीवों से शिवजी जो है ब्रज क्षेत्र की रक्षा करते हैं। उनमें से कुछ प्रमुख निम्नलिखित हैं, जैसे मथुरा में है भूतेश्वर महादेव। पिछली बार हमें अवसर मिला भूतेश्वर महादेव जी के दर्शन करने का, मथुरा में है। वैष्णवों में यह परिपाटी चली आई है कि ब्रज में प्रवेश करने से पहले वे मथुरा जाकर भूतेश्वर महादेव से धाम में प्रवेश की अनुमति लेते हैं। इसका कारण देते हुए श्रील रूप गोस्वामी अपनी पुस्तक मथुरा महात्म्य में श्लोक 234 से 238 तक आदि वराह पुराण से श्री कृष्ण द्वारा भूतेश्वर महादेव के विषय में कहे गए वर्णन जो है वो उद्धत करते हैं। श्रील रूप गोस्वामी जी आदि वराह पुराण से है ये प्रमाण। मथुरायाम च देव त्वं क्षेत्रपालो भविष्यसि त्वयि दृष्टै महादेव मम क्षेत्र फलम लभेत। अर्थात हे देव, आप मथुरा के रक्षक होंगे। भगवान कृष्ण कह रहे हैं भोलेनाथ को, शिव जी को। हे महादेव, आपके दर्शन करने वाले को मेरे धाम की प्राप्ति होगी। अर्थात मथुरा में पहले भूतेश्वर महादेव जी को पहले उनके चरणों में जाके प्रार्थना करके फिर धाम में प्रवेश मिल सकता है। स्वयं भगवान कृष्ण भी ये बात कह रहे हैं शिव जी को कि आप मथुरा के रक्षक होंगे और आपके दर्शन करने वाले को ही मेरे धाम की प्राप्ति होगी। दृष्टवा भूत पतिम देवम वरदम पापनाशनम तेन दृष्टेन वसुधे माथुरम फलम आपनुयात। अर्थात भूतेश्वर महादेव के दर्शन करने से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। हे वसुधा, जो भी उन्हें देखता है वह मथुरा भूमि प्राप्त करता है। मात्र दर्शन से विचार कीजिए, भूतेश्वर महादेव जी का ऐसे दर्शन है। तो शायद हमें सोमवार को ही अवसर मिला, जिस दिन उनकी विशेष पूजा होती है शिव जी के, भूतेश्वर महादेव जी के दर्शन का। उसके बाद फिर ब्रिज मंडल हमने परिक्रमा शुरू की चौरासी कोस की।
भूतेश्वर महादेव के दर्शन करने से समस्त पाप नष्ट हो जाते हैं। हे वसुधा, जो भी उन्हें देखता है वह मथुरा भूमि प्राप्त करता है। भगवान कृष्ण के वर्णन करें ये सब आदि वराह पुराण में। यत्र भूतेश्वरो देवो मोक्षदः पापिनामपि मम प्रियतमो नित्यम देव भूतेश्वरः परः। मथुरा में भगवान भूतेश्वर के विग्रह हैं जो पापियों को भी मोक्ष प्रदान करते हैं। भूतेश्वर विग्रह मुझे अत्यंत प्रिय है, भगवान कृष्ण कहते हैं, जो भूतेश्वर जी हैं, जो वहां आज भी शिवलिंग है। कथम वा मयि भक्तिम स लभते पाप पुरुषः यो मदीयं परम भक्तम शिवम संपूज्यैन हि। एक पापी व्यक्ति के लिए यह कैसे संभव है जो मेरी भक्ति प्राप्त करने के लिए मेरी पूजा तो करता है किंतु भूतेश्वर शिव जी की पूजा नहीं करता? तो देखिए भगवान कैसे प्रेरित कर रहे हैं कि पहले भूतेश्वर शिव जी के पास जाओ, उनसे प्रार्थना करो, तो फिर मेरे, मेरी शरण में आओ, क्योंकि भगवान कृष्ण को सबसे प्रिय हैं भोलेनाथ, जो उनके परम भक्त हैं। मन माया मोहित धियः प्रायस्ते मानवाधमः भूतेश्वरम न स्मरन्ति न नमन्ति स्तुवन्ति वा। अर्थात जो माया द्वारा मोहित हैं और मानवों में अधम हैं, वे भगवान भूतेश्वर पर ना तो ध्यान करेंगे, ना उन्हें प्रणाम करेंगे और ना ही उनकी स्तुति करेंगे। अब गर्ग संहिता के में वर्णन है, नारद मुनि राजा बहुलाश्व को बताते हैं कि कैसे भगवान शिव मथुरा आए इस बारे में। भूतेश्वरो देववरः सतीपति तपस्त्वा तपो दिव्य शरण्य मधौर्वनये कृष्ण प्रसादान नृपराज स्तवरम तस्य पुरै माथुर मंडलस्य ही। अर्थात हे राजाधिराज, राजा बहुलाश्व जी से बता रहे हैं नारद मुनि जी, हे राजाधिराज, सती के पति एवं देव श्रेष्ठ भगवान शिव ने देवताओं की गणना के अनुसार शरद ऋतु में मथुरा में तपस्याएं की।
फलस्वरूप उन्हें श्री कृष्ण की कृपा प्राप्त हुई और वे मथुरा के द्वारपाल बन गए। श्री चैतन्य चरितामृत के मध्य लीला में सतारवें अध्याय के एक सौ इक्यावनवें श्लोक में श्रीला कृष्णदास कविराज गोस्वामी श्री चैतन्य महाप्रभु की ब्रज यात्रा के दौरान उनके द्वारा भूतेश्वर महादेव के दर्शन का वर्णन करते हैं। महाप्रभु ने भी भूतेश्वर महादेव जी का दर्शन किया, उसके बाद फिर ब्रजमंडल चौरासी को उसकी परिक्रमा की। चैतन्य महाप्रभु और उनके साथ सभी भक्त जब ब्रज यात्रा के लिए आए बंगाल से होते हुए जगन्नाथपुरी से फिर ब्रजधाम में। इसी प्रकार अनेक इतिहासकारों एवं श्री चैतन्य महाप्रभु के अनुयायियों ने भी अपनी रचनाओं में भूतेश्वर महादेव का वर्णन किया है। भूतेश्वर महादेव के अतिरिक्त मथुरा में अन्य प्रमुख शिव मंदिर भी हैं। यमुना पर विश्राम घाट के निकट पिपलेश्वर महादेव, रंगेश्वर महादेव और गौकर्णेश्वर महादेव मंदिर ये भी यमुना जी के विश्राम घाट के निकट हैं। और वृंदावन में गोपीश्वर महादेव जी का मंदिर है, उसका भी हमें अवसर मिला दर्शन करने का गोपी रूप में। तो गोपीश्वर अर्थात गोपियों के ईश्वर। गोपीश्वर महादेव गौड़ीय संप्रदाय में अत्यंत प्रसिद्ध विग्रह हैं और अनेक शास्त्रों में उनका वर्णन आता है। वे वृंदावन के क्षेत्रपाल हैं। जैसे मथुरा के क्षेत्रपाल जो हैं वो हैं भूतेश्वर महादेव, ऐसे ही वृंदावन के जो क्षेत्रपाल हैं, रक्षक हैं, वो हैं गोपीश्वर महादेव, गोपी रूप में महादेव जी। वे वृंदावन के क्षेत्रपाल हैं और उनकी अनुमति के बिना वहां प्रवेश असंभव है। श्रीमद गोपीश्वरम वंदे शंकरम करुणामयम सर्व क्लेश हरम देवम वृंदारण्य रतिप्रदम। अर्थात मैं श्री गोपीश्वर की वंदना करता हूं जो स्वयं कृपामय भगवान शिव हैं। वे समस्त क्लेशों को हरने वाले एवं वृंदावन के प्रति प्रेम प्रदान करने वाले हैं। श्री भक्ति रत्नाकर में श्रीला नरहरि चक्रवर्ती ठाकुर लिखते हैं, वृंदावनाव निपते जय सोम सोम मौले सनंदन सनातन नारदेद्य।
गोपीश्वर ब्रिज विलासी युगांघ्रि पदय पद्मय प्रेम प्रयच्छ निरुपाधि नमो नमस्ते। अर्थात हे शिव जी, हे वृंदावन के द्वारपाल, हे उमापति, हे जटाओं में चंद्रमा को धारण करने वाले, हे सनंदन कुमार, हे सनत कुमार और नारद मुनि के पूजनीय गोपीश्वर। नारद जी को सबसे प्रिय है, नारद जी के पूजनीय गोपीश्वर। इस इच्छा से कि आप मुझ पर ब्रिज में मधुर लीलाएँ करने वाले युगल श्री श्री राधा माधव के चरणों का प्रेम बरसाओगे, मैं आपको बारंबार प्रणाम करता हूँ। श्रीला विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी श्री संकल्प कल्पद्रुम में ये वर्णन कर रहे हैं, जिनके हम सुबह मंगल आरती में संसार दावानल गाते हैं, विश्वनाथ चक्रवर्ती ठाकुर जी के द्वारा संकलित है, वही ये प्रार्थना कर रहे हैं कि श्री श्री राधा माधव के चरणों का प्रेम बरसाओगे, इस भाव से मैं आपको प्रणाम कर रहा हूँ। वैष्णव ये भाव रखते हुए भगवान शिव के चरणों में, गोपीश्वर महादेव जी के चरणों में। श्री सनातन गोस्वामी कृत श्री बृहद भागवतामृत में से पता चलता है कि श्री कृष्ण की प्रगट लीलाओं के समय भी वृंदावन में गोपीश्वर महादेव की पूजा होती थी। पाँच हजार साल लगभग पहले भी वहाँ पर पूजा होती थी गोपीश्वर महादेव जी के, जब स्वयं भगवान कृष्ण लीला करने धरती पर आए ब्रिज में। स्थानीय लोक कथाओं और श्री गर्ग संहिता में वर्णन आता है कि कैसे शिवजी का नाम गोपीश्वर पड़ा। एक समय कैलाश पर बैठे शिवजी को श्री कृष्ण की बांसुरी की ध्वनि सुनाई दी। मंत्र मुग्ध हो वे समाधि में उस ध्वनि का पीछा करते करते वृंदावन आ पहुँचे। अर्थात समाधि की अवस्था में ऐसे मुग्ध हो रखे हैं कि उनको होश समाधि की अवस्था में ही पहुँच गए वृंदावन कैलाश पर्वत से, जहाँ श्री कृष्ण गोपियों के साथ रासलीला की तैयारी कर रहे थे। किंतु जैसे ही उन्होंने रासस्थली में प्रवेश करना चाहा, योग माया ने यह कहकर उन्हें रोक दिया कि अंदर पुरुषों का प्रवेश वर्जित है। तब महादेव ने पूछा, फिर मैं कैसे गोपी रूप प्राप्त कर सकता हूँ? योग माया के निर्देश पर शिवजी वृंदा देवी के पास गए। योग माया ने भेजा वृंदा देवी के पास, क्योंकि सारा भक्तों का जो है वो वृंदा देवी तुलसी महारानी करती हैं। कौन सा भक्त कहाँ किन सेवा में रहेगा, किसको प्रवेश मिलेगा, किसको नहीं मिलेगा, ये सब निर्णय वही करती हैं। प्रतिदिन की लीलाओं में राधा रानी और भगवान कृष्ण की तीन बार मीटिंग करती हैं अलग अलग स्थानों पर वृंदा देवी जी। एक वृंदा कुंड में करती हैं, एक करते हैं जमुना जी के तट पर स्थान है एक जो राधा मदन मोहन जी का मंदिर है उसके बाहर है आदित्य टीले पर, और एक और तीन जगह पे तीन बार वो भक्तों को के लिए मीटिंग करती हैं, कहाँ का ये गोष्ठी करके कि कहाँ किसको क्या सेवा में रहना है। तो योग माया ने क्या निर्देश दिया कि पहले वृंदा देवी के पास जाओ, वो बताएंगे आपको शिव जी को का। और जब वो उनके पास पहुंचे, जिन्होंने उन्हें गोपी रूप प्राप्त करने के लिए मानसरोवर में स्नान करने के लिए कहा। ये मानसरोवर जो है गिरिराज जी की उधर परिक्रमा में वहां पे आता है मानसरोवर, वहां पे शिवलिंग भी है, अलग अलग पांच मुख माने जाते हैं वो शिव जी के। इस प्रकार गोपी रूप प्राप्त कर उन्होंने वृंदा देवी के साथ रास स्थली में प्रवेश किया। मानसरोवर में गए शिव जी, स्नान करके जैसे ही कुंड से निकले मानसरोवर से, तो गोपी रूप है उनका दिव्य। तब रासस्थली में प्रवेश किया शिव जी ने और एक कोने में खड़े होकर श्री श्री राधा कृष्ण से प्रार्थना करने लगे, हे भगवान, कृपया मुझे अपने चरणों के प्रति भक्ति प्रदान करें। रासमंडल में प्रवेश तो कर लिया, लेकिन एक कोने में खड़े होकर प्रार्थना की पहले भगवान कृष्ण को। श्री कृष्ण इस नई गोपी के पास आए। जब प्रार्थना की तो भगवान कृष्ण आए पास में और कहा, हे गोपीश्वर, तुम्हें गोपी रूप में देख मैं अत्यंत प्रसन्न हूं। मैं तुम्हें आशीर्वाद देता हूं कि सभी गोपियां तुम्हारा सम्मान करेंगी। सभी गोपियों द्वारा नई गोपी के विषय में जिज्ञासा करने पर श्री कृष्ण ने कहा, ये नई गोपी नहीं, अभी तो स्वयं महादेव हैं। हमारे साथ रास लीला का आनंद लेने के लिए ये यहाँ आए हैं। मैं आज गोपीश्वर महादेव को वृंदावन धाम के रक्षक का पद देता हूँ। तब वृंदावन धाम के रक्षक का पद दिया जब गोपी रूप में आए तो भगवान श्री कृष्ण ने। तुम प्रतिदिन इनकी सेवा पूजा करना, गोपियों को कह रहे हैं, प्रतिदिन इनकी गोपीश्वर महादेव जी की सेवा पूजा करना। बोलिए गोपीश्वर महादेव भगवान की जय, शिव शंकर भगवान की जय, श्री कृष्ण चंद्र भगवान की जय, श्रीमती राधा रानी की जय, समस्त गोपियों की जय, ब्रज धाम की चौरासी कोस की जय, कामेश्वर महादेव जी की जय, नंदेश्वर महादेव जी की जय, चकलेश्वर महादेव जी की जय, जगत गुरु श्रील प्रभुपाद महाराज की जय, श्री गुरु महाराज की जय, अनंत कोटि वैष्णव वृंद की जय। तो इस तरह से यहाँ पर बहुत सारा शास्त्रों में प्रमाण ऐसे हैं अलग अलग। नंद महाराज ने भी जो भगवान शिव की पूजा की तो वो शिवलिंग भी है ब्रज में नंदेश्वर महादेव जी के नाम से, गोवर्धन में है चकलेश्वर महादेव जी के नाम से, तो ये क्षेत्रपाल के रूप में भगवान कृष्ण ने उनको नियुक्त किया है अलग अलग धाम की रक्षा के लिए। तो इसलिए हमें भी चाहिए कि ऐसे महान वैष्णवा नाम यथा शंभो, जो वैष्णवों के सरताज हैं, उन भगवान शिव के चरणों में हमें विशेषकर आज शिवरात्रि के दिन और प्रतिदिन शिव जी के चरणों में प्रार्थना करनी चाहिए, विशेषकर गोपीश्वर महादेव जी के, भूतेश्वर महादेव जी के, कि आप कृपा करें जिससे हमें भी धाम में प्रवेश मिल सके, जिससे हमें भी भगवान कृष्ण की राधा रानी की नित्य लीला में हमें भी प्रवेश की अनुमति प्रदान करें, कृपा प्रदान करें, जिससे हम भक्ति में गंभीर हो सकें। जो हमारे दोष हैं, कमियाँ हैं, वो दूर हो आपकी कृपा से और निरंतर हम आपके हरि नाम ले सकें। जैसे शिव जी केवल नाम में ही मग्न रहते हैं निरंतर, जैसा पार्वती माता को भी वर्णन कर रहे हैं कि र भी कोई बोलता है ना, कोई र से कोई शब्द बोलता है, मुझे लगता है जैसे राम ही बोलेगा अभी। भगवान शिव कहते हैं जैसे राम ही अभी शब्द उच्चारण करेगा। इतने राम नाम के प्रति मुग्ध हैं, मोहित हैं। और ये राम भगवान कृष्ण का भी एक नाम राम है, क्योंकि राम शब्द का अर्थ है समस्त सुख के, समस्त आनंद के आगार, समस्त आनंद जहाँ से प्रकट हो रहा है उसका। तो भगवान कृष्ण आनंद स्वरूप है, इसलिए सच्चिदानंद उनका जो नाम है, इसलिए शिव भगवान कृष्ण का भी एक नाम राम है। और कृष्ण शब्द का अर्थ है सर्व आकर्षक। तो भगवान के चरणों में भगवान श्री कृष्ण के और भगवान कृष्ण के ऐसे परम भक्त गोपीश्वर महादेव जी के चरणों में प्रार्थना करनी चाहिए कि आप आज के दिन विशेष कृपा करें। और आज के दिन रात्रि में शिव जी सभी शिवलिंगों में प्रवेश करते हैं, तो उनके चरणों में प्रार्थना करनी चाहिए कि हमें भगवान श्री कृष्ण की अनन्य भक्ति प्राप्त हो। हरे कृष्ण। धन्यवाद आप सबका। कोई प्रश्न हो तो कर सकते हैं आपसे।
Hare Krishna Prabhu ji, thank you so much Prabhu ji for a beautiful katha.
Hare
Thank you so much. Hare Krishna Prabhu ji.
Hare Krishna, Hare Krishna.
uh, किसी को कोई क्वेश्चन है तो प्लीज पूछ सकते हैं प्रभु जी से।
प्रभु जी आप म्यूट हैं।
प्रभु जी म्यूट हो गए आप।
अगर कोई प्रश्न नहीं है तो कोशिश करिए आज शिव जी से प्रार्थना करते हुए कि वो कृपा करके।